So guys welcome back to Micro Classes. CTET July 2024 के लिए हमारी स्पेशल रेगुलर क्लासेस चल रही हैं। आज का हमारा सब्जेक्ट है CDP, child development and pedagogy. CDP की ये फोर्टीन्थ क्लास है। आज का हमारा टॉपिक है, तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक की हम बात करेंगे इस वीडियो में। NCF national curriculum framework 2005, RTE 2009, NEP national education policy 2020। इन तीनों से क्वेश्चन आते हैं आपके ctet के एग्जाम में। ये देखेंगे हम क्या होता है और वे क्वेश्चन भी देखेंगे जो इन तीनों से आपके पेपर में आते हैं। वीडियो के लास्ट में हम सभी क्वेश्चन भी कवर करेंगे।
सबसे पहले बात कर लेते हैं एनसीएफ की। एनसीएफ मोस्ट इंपोर्टेंट होता है, सबसे ज़्यादा हमारे पेपर में देखने को मिलता है अगर ctet की बात करें तो। NEP से भी और RTE दोनों से ज़्यादा हमारा एनसीएफ हमारे पेपर में आता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं एनसीएफ एक्चुअल में होता क्या है। इसे हम एनसीएफ बोलते हैं, national curriculum framwork बोलते हैं। इंग्लिश में अगर फुल फॉर्म की बात करें तो, अगर हिंदी में बात करें तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा हो जाता है। एनसीएफ क्या है? एनसीएफ एक डॉक्यूमेंट है जो हमारी सरकार और जो हमारी शिक्षा की समितियां में मिलकर तैयार करती हैं। ये एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जो भारत के स्कूल हैं उन स्कूलों को बताता है कि आपको किस क्लास में कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ाने हैं, किस तरह से पढ़ाने हैं और किस लेवल के पढ़ाने हैं। एक डॉक्यूमेंट है जो भारत सरकार तैयार करती है, समय-समय पर तैयार करती है, कुछ सालों के बाद दोबारा तैयार करती है, क्योंकि समय बदल जाता है, चीज़ें बदल जाती हैं, तो हमें अपना सिलेबस भी बदलना पड़ता है। अब ये एक डॉक्यूमेंट है जो भारत सरकार तैयार करती है। क्यों तैयार करती है? हमारे विद्यालयों का सिलेबस फिक्स करने के लिए, क्या सिलेबस हमारे स्कूलों में पढ़ाया जाएगा। अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग आता है। जो अब तक का लेटेस्ट एनसीएफ है, जो लास्ट बार एनसीएफ आया था अब तक अंतरिम लेटेस्ट, वो 2005 में आया था। 2005 के बाद अभी तक कोई नया एनसीएफ हमारा नहीं बना है, national curriculum framwork कोई नया ऐसा डॉक्यूमेंट नहीं बना है जो हमें बताए कि हमारे स्कूलों में कौन सा सब्जेक्ट किस क्लास में पढ़ाया जाएगा। पेपर में आता है जो लेटेस्ट एनसीएफ है वो कौन सा एनसीएफ है, वो एनसीएफ है हमारा 2005 लेटेस्ट है, ये अंतरिम है, इसके बाद अब तक कोई नहीं बना। अब हम एनसीएफ की बात कर लेते हैं। भारत में शिक्षा का पाठ्यक्रम कैसा होगा, इसके निर्धारण के लिए पाठ्यक्रम की जो रूपरेखा तैयार की जाती है उसे राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा कहा जाता है। हम क्या करते हैं, सरकारें वगैरह मिलकर हमारा भारत का जो पाठ्यक्रम कैसा होगा एक रूपरेखा बना लेते हैं और उस रूपरेखा को किसी पेपर पे तो लिखेंगे हम, तो वो जो डॉक्यूमेंट बन गया उस डॉक्यूमेंट को बोल देते हैं हम ये एनसीएफ है, हमारे पाठ्यक्रम की रूपरेखा है। अब तक चार बार एनसीएफ टोटल बनाए जा चुके हैं, मतलब टोटल चार बार वह डॉक्यूमेंट बनाया जा चुका है जो हमें बताएगा भारत में सिलेबस कैसा है। सबसे पहला 1975 में बनाया गया था, 1975 में, सेकंड हमारा आया था 1988 में, थर्ड हमारा आया था 2000 में, फोर्थ लेटेस्ट आया था हमारा 2005 में। ये सब अब लागू नहीं है, लेकिन 2005 वाला लागू है। इनमें से भी कई चीज़ें 2005 में ही ले ली गई हैं, मतलब 2005 हमारा मुख्य तौर पर प्रभावी है वर्तमान समय में भारत की शिक्षा में। क्वेश्चन आएगा, भारत के जो वर्तमान पाठ्यक्रम जो विद्यालय में पढ़ाया जा रहा है वो कहाँ से लिया हुआ है हमने? हमने एनसीएफ से लिया हुआ है। और कौन से एनसीएफ से? ncf 2005 से लिया हुआ है। अब तक का अंतरिम ncf 2005 है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा, मतलब इसके बाद अब तक हमने कोई एनसीएफ नहीं बनाया है। I hope अब आप समझ पाए होंगे कि एनसीएफ क्या होता है। अब ncf 2005 की बात कर लेते हैं, ये क्या है। जो ncf 2005 है इसका निर्माण यशपाल शर्मा समिति ने किया था। इस समिति में टोटल 38 सदस्य थे, मतलब 38 सदस्य थे। यशपाल शर्मा इस समिति के हेड थे और यशपाल शर्मा समिति ने ncf 2005 का निर्माण किया है। किसने बनवाया है यह एनसीएफ? एमएचआरडी, इसे हम अब शिक्षा मंत्रालय बोलते हैं। हम कह सकते हैं हमारे जो शिक्षा मंत्रालय है उसने एनसीईआरटी दिल्ली से कहा था कि अब आप भारत के लिए नया एनसीएफ बनाइए। एनसीईआरटी दिल्ली ने बनाया है, एमएचआरडी ने बनवाया है। क्वेश्चन आ जाता है किसके द्वारा बनाया गया है? एनसीईआरटी दिल्ली और एमएचआरडी दोनों का नाम मिलेगा, दोनों आपको चूज करने होंगे या फिर कोई एक मिले वो सिलेक्ट कर लेना। ncf 2005 में कुल पांच अध्याय हैं, मतलब पांच चैप्टर हैं। एनसीएफ को पांच भागों में बांटा हुआ है, तीन, चार, पांच, इस तरह से टोटल पांच भाग हैं। अब इन भागों में अलग-अलग चीजें बताई गई हैं। किसी एक भाग में बताया गया है भारत की शिक्षा व्यवस्था वर्तमान में कैसी है और हम क्या करना चाहते हैं, उद्देश्य बताए हुए हैं कि हमारे उद्देश्य क्या है, एनसीएफ क्यों बना रहे हैं। किसी एक भाग में बताया हुआ है बच्चे कैसे सीखते हैं, हमें कैसे सिखाना चाहिए, शिक्षा हमारी कैसी होनी चाहिए। इसके अलावा किसी एक भाग में बताया हुआ है कि भारत के किस क्लास में कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे, किस लेवल के। पहली बात, एनसीएफ में हमने ऐसे नहीं लिखा हुआ कि कक्षा एक में कौन से सब्जेक्ट पढ़ेंगे, दूसरे कक्षा में कौन से सब्जेक्ट पढ़ेंगे, तीसरी कक्षा में कौन से सब्जेक्ट पढ़ेंगे। ncf 2005 में इस तरह से नहीं लिखा हुआ। एनसीएफ में कैसे लिखा हुआ है? सब्जेक्ट का नाम लिखा हुआ है सामाजिक विज्ञान। अब सामाजिक विज्ञान फर्स्ट क्लास में ऐसे, थर्ड क्लास में ऐसे, सिक्स क्लास में ऐसे पढ़ा जाएगा। विज्ञान, विज्ञान हमारे प्राइमरी कक्षाओं में इस तरह पढ़े जाएंगे, सेकेंडरी कक्षाओं में इस तरह पढ़े जाएंगे, इलेवन ट्वेल्थ में इस तरह पढ़े जाएंगे। इस तरह से हमने सब्जेक्ट वाइज लिखा हुआ है एनसीएफ में। आप चाहे तो इसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, गूगल पे लिख दीजिए ncf 2005 डाउनलोड इन इंग्लिश और हिंदी, जिस भी लैंग्वेज में आप डाउनलोड करना चाहते हैं उसे आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। ये रीजनल लैंग्वेज में भी लिखा हुआ है, अभी हम आगे पढ़ेंगे। ncf 2005 की शुरुआत में ही अध्याय एक से ठीक पहले हमें एक पैराग्राफ देखने को मिलता है। जैसे हमारा पहला चैप्टर शुरू होता है ना ncf 2005 में, उससे पहले हमें एक पैराग्राफ देखने को मिलता है। ये पैराग्राफ सभ्यता व प्रगति एक निबंध है, उससे लिया गया है। ये निबंध रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा है। अब इस पैराग्राफ को ही हम मानते हैं कि हमारा जो एनसीएफ का आधार है वह यही है।
इसे हम देख सकते हैं ncf 2005 की शुरुआत में चैप्टर एक से ठीक पहले हमें रविंद्रनाथ टैगोर के एक निबंध, सभ्यता व प्रगति निबंध का नाम है, उसका एक उद्धरण पैराग्राफ देखने को मिलता है। अतः हम कह सकते हैं कि ncf 2005 का जो आधार है वह रविंद्रनाथ टैगोर का यह निबंध है, सभ्यता व प्रगति। क्वेश्चन आता है एनसीएफ का आधार हम किसे मानते हैं? रविंद्रनाथ टैगोर का एक निबंध है उसे मानते हैं। क्यों मानते हैं? क्योंकि एक पैराग्राफ एनसीएफ में लिखा हुआ है ठीक चैप्टर वन से पहले, इस पैराग्राफ के बेसिस पे हमने एनसीएफ लिखना शुरू किया, मतलब इसे हम आधार मानते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, यह मुख्य तौर पर रचनावाद पर आधारित है। जो ncf 2005 है वह किस पर आधारित है, क्वेश्चन आता है आपके पेपर में। अगर रचनावाद वहां पर मिलता है तब तो आपको रचनावाद ही लगाना है, रचनावाद आपके पेपर में है, रचनावाद ही आपको लगाना होगा। इसके अलावा यह संज्ञानवाद, प्रगतिशील शिक्षा और बाल केंद्रित शिक्षा पर भी आधारित है। पेपर में अगर रचनावाद नहीं मिला आपको ऑप्शन में, तब इनमें से एक ऑप्शन मिलेगा, वो लगाना पड़ेगा। अगर रचनावाद है फिर तो आप किसी चीज को नहीं देखेंगे, रचनावाद को ही देखेंगे। अब हम कह सकते हैं हमारा एनसीएफ मुख्य तौर पर रचनावाद पर आधारित है। रचनावाद क्या कहता है? बच्चों को खुद कुछ करके सिखाओ, सर्वांगीण विकास पर बल दो और उन्हें खाली मत बैठने दो, चुपचाप बैठे हुए हैं ऐसे वो टीचर पढ़ा रहा है, नहीं, बच्चों को कुछ काम करने के लिए दो। बच्चे क्या करेंगे? एक्टिविटी करेंगे, लर्निंग बाय डूइंग करेंगे, कुछ काम करके सीखेंगे, बालकों का सर्वांगीण विकास होगा। यही हमारा एनसीएफ कहेगा, पूरा एनसीएफ यही बात कहेगा, कुछ और एक्स्ट्रा नहीं कहेगा। जो ncf 2005 है वो इंग्लिश भाषा में बनाया गया है। किसने बनाया है? एनसीईआरटी दिल्ली ने बनाया है, इंग्लिश भाषा में बनाया गया है। लेकिन उसका जो ट्रांसलेशन है, हमारी संविधान की आठवीं अनुसूची है, उसमें 22 भाषाएं हैं, 22 की 22 भाषाओं में उसका ट्रांसलेशन किया गया है, लेकिन मुख्य तौर पर वह इंग्लिश में बनाया गया है। एनसीएफ का निर्माण अंग्रेजी भाषा में किया गया है तथा इसका अनुवाद आठवीं अनुसूची की सभी 22 भाषाओं में किया गया है। आप देख सकते हैं बनाया इंग्लिश में है लेकिन ट्रांसलेशन इसकी 22 भाषाओं में की गई है। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं, एनसीएफ के जो निर्माण का कथन था, सपनों के भारत को धरातल पर उतारना है। हम ये मान के चलते थे हमें अपने सपनों के भारत को धरातल पर उतारना है, एनसीएफ इस तरह से बनाना है। जो यशपाल शर्मा समिति थी वह ये सब सोच के चल रही थी। अब बात कर लेते हैं ncf 2005 में कौन कौन सी बातें लिखी हुई हैं। एनसीएफ में कई चीजें बताई गई हैं। एक तो यही बताया गया बच्चे कैसे सीखते हैं, विद्यालय कैसा होना चाहिए, शिक्षक को कैसे पढ़ाना चाहिए, हमें सीखने की कौन कौन सी विधियों का किस तरह की चीज़ों का प्रयोग करना चाहिए, ये चीज़ें एनसीएफ में लिखी हुई है। और सिलेबस भी लिखा हुआ है कि हमें कौन सा सिलेबस पढ़ाना है, किस तरह से पढ़ाना है, ज्ञान बच्चों को कैसे देना है, सब कुछ एनसीएफ में लिखा हुआ है। अब ncf 2005 में क्या क्या लिखा हुआ है उसे पढ़ते हैं हम। सबसे पहला पॉइंट है पाठ्यक्रम शिक्षण उद्देश्यों की पूर्ति के लिए है। जो हमारा सिलेबस है वो शिक्षण उद्देश्यों की पूर्ति के लिए है, न कि आंख बंद करके अपने सिलेबस को ही फॉलो करो। अपनी एक्टिविटी वगैरह काफ़ी चीज़ें क्लास में कराओ, लेकिन उस सिलेबस का अनुसरण करो, क्योंकि वह शैक्षिक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए है, न कि बिल्कुल उस पर ही निर्भर रहो। सिलेबस पर पूर्णतः निर्भर मत रहो, एक्टिविटी वगैरह भी काफ़ी चीज़ें करो आप क्लास में, लेकिन वह हमारे शिक्षा के उद्देश्यों की पूर्ति के लिए है। नेक्स्ट पॉइंट है रटन पद्धति का अंत हो। ncf 2005 ने कहा रटना बंद कराओ बच्चों को, ज़्यादा हमें नहीं रटाना, करके सिखाने पर बल दो, करके सिखाने पर ही आपको बल देना है, एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग करनी है, लर्निंग बाय डूइंग करना है। यही हमारे रचनावाद ने कहा था, संज्ञा जो यही हमारे रचनावाद ने कहा था, करके सीखने पर बल देना चाहिए। यही लाइन आ गई दोबारा, हमें रटाना नहीं है बच्चों को, करके सीखने पर बल देना है। नेक्स्ट पॉइंट है ज्ञान को कक्षा के बाहरी जीवन से जोड़ा जाए। अगर बच्चे कक्षा में पढ़ रहे हैं तो वे कक्षा कक्षा में ही ना रहें, बाहर प्रैक्टिकल के लिए बाहर जा सकते हैं, किसी सर्वे के लिए बाहर जा सकते हैं, प्रोजेक्ट के लिए बाहर जा सकते हैं, ट्रिप पर घूमने के लिए बाहर जा सकते हैं। कक्षा को बाहर ले जाओ, कक्षा को समाज से जोड़ो, ज्ञान को बाहरी जीवन से जोड़ो। ncf ने कही है ये बात है। नेक्स्ट पॉइंट है कक्षा को गतिविधियों से जोड़ा जाए। यह भी बात यही हो जाती है कि लर्निंग बाय डूइंग हो, बच्चे चुपचाप बैठे ना रहे, वे कुछ करके सीखें, कोई काम दे, कोई एक्टिविटी दे। आप कोई एक्टिविटी क्लास में करा सकते हैं, अंताक्षरी खिला सकते हैं, गाना गवा सकते हैं, सबसे एक्टिविटी करें बच्चे, चुपचाप बैठ के न सीखें, बिना बाहर अधिगम हो, मतलब हम बच्चों पर ज़्यादा लोड न डालें। इतने सब्जेक्ट हैं, इतने पेपर हैं, आपको ये पास करने ही करने हैं, लोड न डालें हम बच्चों पर, बच्चे खुद कुछ करते करते सीख लें, बच्चों को पता भी न चले। लोड नहीं डालना हमें पढ़ाई का बच्चों पर। नेक्स्ट पॉइंट है शिक्षण प्रक्रिया पाठ्यपुस्तक केंद्रित न होकर क्रियाविधि केंद्रित हो, वही बात मैं बता चुका हूँ। बच्चे एक्टिविटी से सीखें, किताबों से न सीखें। सिलेबस पर ज़्यादा डिपेंडेंट ना रहे एक टीचर, एक्टिविटी पर और करके सीखने पर, बच्चों को करके सिखाने पर ज़्यादा डिपेंडेंट रहे। नेक्स्ट पॉइंट है विद्यालय का वातावरण भौतिक हो और मनोवैज्ञानिक हो। भौतिक से मतलब चीज़ों से संबंधित हो, जो भौतिक चीज़ें उसके आसपास हैं, उसके समाज में है, उनसे संबंधित हो, और मनोवैज्ञानिक हो, मनोविज्ञान ने जो नियम सिद्धांत बनाए हैं पढ़ाई के लिए, उनसे संबंधित हो विद्यालय का जो वातावरण है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा मोटी किताबें शैक्षणिक असफलता की प्रतीक होती हैं। ये हमारे ncf ने कहा है, किताबें ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए। अब आप सोच सकते हैं जो आपके टाइम पे टेंथ ट्वेल्थ की जो बुक्स थी वे काफ़ी मोटी थी, केमिस्ट्री फिजिक्स वगैरह की काफ़ी मोटी मोटी बुक्स आया करती थी, लेकिन आजकल के बच्चों को काफ़ी पतली किताबें दी जा रही हैं। वो यहीं से आया है कि मोटी किताबें नहीं देनी, हमें बच्चों को पतली देनी है, तो मैं धीरे धीरे पतली कर रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट है शैक्षणिक गतिविधियों में अभिभावकों को जोड़ा जाए। अब स्कूल में यह भी हो रहा है, कोई एक्टिविटी हो रही है, हम कह देते हैं बच्चों से कि अपने फादर के साइन करा के लाओ, या ये काम आप अपनी मम्मी पापा की हेल्प से करो, या फिर मम्मी पापा को भी विद्यालय में बुलाया जा रहा है। अब क्या हो रहा है, विद्यालय को मम्मी पापा से जोड़ा जा रहा है, कक्षाई जो गतिविधियां हैं उसको अभिभावकों से, पेरेंट्स से जोड़ा जा रहा है। शांति के लिए शिक्षा, यह इसमें लिखा हुआ है ncf 2005 में, बच्चों को हम ऐसी शिक्षा दे रहे हैं कि मैं बड़े होकर शांति, मतलब हमारे समाज में शांति वगैरह बनी रहे। शांति के लिए शिक्षा, ये वाक्य किस चीज़ में लिखा हुआ है? एनसीएफ में लिखा हुआ है। क्वेश्चन आता है। परीक्षा में लचीलापन होना चाहिए। हम परीक्षाएं कैसे लेते हैं? चुपचाप बच्चे रिटर्न एग्जाम देते रहते हैं, ऐसे पेपर में लिखते रहेंगे, पेपर रिटर्न एग्जाम देंगे। तो ऐसी एक फिक्स निर्धारित परीक्षा न हो, लचीलापन हो, बदलती रहे। कभी आपने लेक्चर वो ले लिया, उनका प्रैक्टिकल ले लिया, कभी आपने कोई वाइवा ले लिया, कभी आपने क्लास में तीन चार क्वेश्चन पूछ के पता लगा लिया कि बच्चे को कितनी नॉलेज है। इस तरह से लचीलापन होना चाहिए परीक्षाओं में, फिक्स न हो। ये सारी चीज़ें ncf 2005 में लिखी हुई हैं, इन्हें आप देख सकते हैं। और क्या लिखा हुआ है थोड़ा सा उसे देखते हैं। छात्रों के सर्वांगीण विकास पर बल दिया जाए। जो ncf 2005 है हमारा, छात्रों के सर्वांगीण विकास पर बल देता है। सर्वांगीण विकास से मतलब हमारा सामाजिक, भाषाई, शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक, सब कुछ जो हमारा विकास है सब पर बल दिया जाए। किसी एक पक्ष पर सिर्फ बौद्धिक बौद्धिक पक्ष पर बल न दिया जाए कि बच्चों की बुद्धि का विकास करना है, बच्चों के हमारे हमें शरीर का विकास करना है, भाषा का विकास करना है, पूरा विकास करना है बच्चों का। सर्वांगीण विकास को हम 360 डिग्री डेवलपमेंट भी बोल देते हैं। बच्चों का क्या करना है, 360 डेवलपमेंट करना है, डिग्री ऑल राउंड डेवलपमेंट करना है। छात्रों में राष्ट्र प्रेम की भावना भी जागृत की जानी है। इसी वजह से जो आपकी किताबें वगैरह हैं उस पर झंडा होता है, राष्ट्रगान होता है, आगे पीछे हमारे मूल जो हमारे मौलिक कर्तव्य है वे लिखे होते हैं। क्यों? क्योंकि हमें बच्चों में राष्ट्र प्रेम की भावना जागृत करनी है। देख सकते हैं आप, ये जो एनसीएफ में चीज़ें लिखी हुई हैं वो आपके विद्यालय में देखी जा सकती हैं वर्तमान समय में। नेक्स्ट पॉइंट है, शिक्षक एक सुविधादाता, सुगमकर्ता, फैलिसिटेटर है। ये तो उससे आया है रचनावाद से। एनसीएफ रचनावाद को मानता है तो रचनावाद में शिक्षक एक सुविधादाता है। रचनावाद हमने पढ़ा था, उसमें पढ़ा था शिक्षक क्या है, एक फैलिसिटेटर है। क्या करेगा? बच्चों की सहायता करेगा ज्ञान का निर्माण करने में। दो चीजें मानी जाती हैं, पहली चीज शिक्षक पढ़ाता है, दूसरी चीज बच्चे पढ़ते हैं। वर्तमान समय में हम इस दूसरी चीज का पालन करते हैं कि बच्चे पढ़ते हैं और शिक्षक क्या करता है, बच्चों के पढ़ने में उनकी मदद करता है, सहायता करता है, उनके जो रास्ते हैं उन्हें आसान करता है, सुगम करता है। इसी वजह से हम बोल देते हैं फैलिसिटेटर टीचर को। शिक्षा का माध्यम मातृभाषा, एनसीएफ में बताया गया है कि जिस बच्चे की जो भी मातृभाषा है उसका माध्यम शिक्षा का वही होना चाहिए। प्राइमरी में तो मोस्टली मातृभाषा ही रहेगा। और एनसीएफ ने क्या किया है, त्रिस्तरीय फॉर्मूला सक्रिय किया है भारत में। ये पहले से चला आ रहा था और एनसीएफ ने भी इसे मान्यता दी। क्या किया जाएगा, भारत के जो विद्यालय हैं उनमें तीन भाषाएं पढ़ाई जाएंगी। पहली भाषा हमारी राष्ट्रभाषा होगी हिंदी, दूसरी भाषा कौन सी होगी, अंतर्राष्ट्रीय भाषा होगी कोई भी अंग्रेजी। पहली हिंदी होगी, दूसरी अंग्रेजी होगी, एक राष्ट्रभाषा, दूसरी अंतर्राष्ट्रीय भाषा। थर्ड जो लैंग्वेज होगी वो कोई क्षेत्रीय भाषा होगी, संस्कृत, उर्दू, पंजाबी, इस तरह कोई भी तीन भाषा पढ़ाई जाएंगी आपके विद्यालय में। अब सोच के देखिए, जब आपने नाइन्थ, इलेवेंथ, टेंथ ट्वेल्थ ये चीज़ें ये क्लासेज आपने पास की हैं, उनमें क्या हुआ है, आपने तीन लैंग्वेज पढ़ी होंगी, एक तो हिंदी पढ़ी है, एक इंग्लिश पढ़ी है, इसके अलावा आपने संस्कृत या उर्दू भी पढ़ी होगी। अगर संस्कृत आपके पास कोई एक विशेष सब्जेक्ट नहीं था तो हिंदी में जोड़ दी गई होगी संस्कृत, पढ़ी जरूर होगी आपने, क्योंकि त्रिभाषीय फॉर्मूला एक्टिवेटेड है इंडिया में, थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला, और एनसीएफ ने भी इसे मान्यता दी है, पेपर में आता है एनसीएफ ने तीन भाषाएं कौन कौन सी मानी है, राष्ट्रभाषा, अंतर्राष्ट्रीय भाषा और क्षेत्रीय भाषा। एक तो पूरे भारत की भाषा, एक पूरे संसार की भाषा और एक उस बच्चे की मातृभाषा या उस बच्चे की क्षेत्रीय भाषा। यह तीन चीजें एनसीएफ ने मान्यता दी है बच्चों को पढ़ाने के लिए और यही पढ़ाई जाती हैं विद्यालयों में। यह एनसीएफ था हमारा, एनसीएफ कंप्लीट हुआ। एनसीएफ में क्या था, एक डॉक्यूमेंट जो सरकार बनाएगी जो ये बताता है स्कूल वालों को कि आपको कौन सा सब्जेक्ट किस क्लास में पढ़ाना है, किस तरह से पढ़ाना है, एक्टिविटी द्वारा पढ़ाना है, किताबों के द्वारा पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है, ये चीज़ें सारी एनसीएफ ने बताई है हमें। अब बात कर लेते हैं जो हमारा आज का सेकंड पॉइंट है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009, Right To Education Act 2009, जिसे हम RTE Act 2009 बोल देते हैं। ये क्या है, जब संविधान लागू हुआ था, संविधान में ये बात लिखी हुई थी कि भारत के सभी बच्चों को प्राथमिक जो कक्षाएं हैं उनकी निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा दी जाएगी। भारत के जितने बच्चे हैं उन सबको प्राइमरी एजुकेशन फ्री दी जाएगी, ये हमारे संविधान में लिखा हुआ था। अब इस चीज को ही पालन करने के लिए, क्योंकि जो संविधान में लिखा हुआ है वो सबको मानना पड़ेगा, जो हमारे भारत की सरकारें हैं वे क्या कर रही हैं, प्राइमरी क्लास के सभी बच्चों को फ्री एजुकेशन देने के बार बार प्रयास कर रही हैं। और ये जो RTE है ये भी एक उस प्रयास की कड़ी में ही एक कदम है। ये क्या है, एक एक्ट बना दिया भारत में, जो हमारे ये कानून वगैरह पारित नहीं होते संसद में, तो ये भी एक कानून हमने संसद में पारित कर दिया कि भारत के सभी बच्चों को प्राइमरी क्लास की शिक्षा फ्री दी जाएगी, निःशुल्क दी जाएगी और जरूरी दी जाएगी। यह एक अधिनियम हो गया, हमारा एक्ट हो गया, एक तरह से कानून हो गया भारत में। इसके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं। सन 2002 में संविधान में छियासीवां संशोधन किया गया था। 2002 में संविधान में छियासीवां संशोधन किया गया था, जिसके तहत संविधान में एक नया अनुच्छेद जोड़ा गया था 21 ए। इस अनुच्छेद में यह कहा गया था कि भारत के सभी बच्चों को जो प्राथमिक कक्षाएं हैं अनिवार्य तथा निःशुल्क दी जाएगी। अब जो 21 ए जो ये अधिनियम है, ये हमारा जो अनुच्छेद है 21 ए क्या है, अनुच्छेद है, अधिनियम नहीं है। इसमें क्या बताया, ये क्या है, एक मूल अधिकार है। 21 वाला जो ये पोर्शन है ये हमारे मूल अधिकारों का है। मूल अधिकारों का मतलब है बच्चों का एक मूल अधिकार है, बेसिक जरूरत है, ये बच्चों को देनी ही देनी है हमें शिक्षा। अब हमने क्या किया, 2002 में छियासीवां संशोधन किया। छियासीवें संशोधन के द्वारा हमने एक आर्टिकल जोड़ा 21 ए। उस आर्टिकल के तहत हमने इसे मूल अधिकार बना दिया, जिसके तहत अब 21 ए में क्या लिखा हुआ है, भारत के 6 से 14 साल के सभी बच्चों को निःशुल्क तथा अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा दी जाएगी। बात वही है।
अब क्या हो गया, शिक्षा देना बच्चों को मूल अधिकार हो गया। अब इस मूल अधिकार की पूर्ति के लिए अनुच्छेद 21 ए के तहत भारत सरकार ने क्या किया, 2009 में शिक्षा का अधिकार अधिनियम लाया गया और उसे लागू किया गया। समझ पाए? सबसे पहली बात, संविधान हमें कहता है कि बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दो, पहली बात तो यह है। दूसरी बात, हमने क्या किया, संविधान में थोड़ा सा परिवर्तन किया और शिक्षा को मूल अधिकार बना दिया। अब जब मूल अधिकार बन गई तो हम मूल अधिकार के तहत आर्टिकल 21 ए के तहत एक नया एक्ट लेकर आए जो हम बच्चों को कहता है कि 6 से 14 साल के बच्चों को निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा दी जाए। यह भी हमारे एक्ट इसमें लिखा हुआ है 2009 में। ये जो एक्ट है ये 2005 का ही संशोधित रूप है। 2005 में भी एक एक्ट लाया गया था, उसको ही चेंज करके हमने 2009 एक्ट बनाया है और अभी 2009 एक्ट ही हमारा प्रभावी है। इसकी भी कई चीजें हमें देखने को मिलेंगी हमारे विद्यालय में। यह अधिनियम 2009 में पारित हुआ था, लेकिन इसे पूरा जो लागू किया गया था 1 अप्रैल 2010 से लागू किया गया था पूरे भारत में, जे एंड के को छोड़कर। काफी सारी इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पर आ गई हैं। कौन कौन सी? सबसे पहले संविधान संशोधन किया गया 2002 में, छियासीवा इक्कीस ए जोड़ा गया। इक्कीस ए में छह से चौदह साल के बच्चों को पढ़ाने की बात की गई, मूल अधिकार बन गया। अब इसके तहत RTE 2009 लाया गया, 2009 में लाया गया था यह, 1 अप्रैल 2010 से लागू किया गया था, पूरे भारत में लागू किया गया था जे एंड के को छोड़कर, क्योंकि जे एंड के उस टाइम पर अलग हिस्सा था, एक थोड़ा सा अलग था। नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं। इसमें दिए गए जो भी नियम है RTE 2009 ये जो है, इसमें जो जो भी बातें कही गई हैं वे सरकारी और प्राइवेट दोनों प्रकार के विद्यालयों पर लागू होंगी। अगर RTE ने ये कह दिया कि सब बच्चों को फ्री शिक्षा दी जाएगी तो वो प्राइवेट पर भी लागू होगी, सरकारी पर भी लागू होगी, दोनों पर लागू होता है यह। कुछ बच्चे सोचते हैं यह भी सरकारी विद्यालयों के लिए आया है, नहीं, ये दोनों के लिए है। अब RTE 2009 शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में क्या क्या बातें लिखी हुई हैं वे पढ़ते हैं। यह भी एक तरह से डॉक्यूमेंटेशन ही था जो सरकार ने लागू किया था भारत में एक्ट बनाकर कि भारत के स्कूलों को क्या क्या चीजें माननी पड़ेंगी, अब उनके बारे में था यह अधिनियम। सबसे पहला पॉइंट हो जाता है, जो सामान्य बच्चे हैं, जो ठीक ठाक है, चल फिर सकते हैं, उनमें बुद्धि भी ठीक ठाक है, उन्हें 6 से 14 साल के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी। ये RTE ने कहा है। किसने कहा है? RTE 2009 09, ये जो एक्ट आया था इसने कहा है ये बात। जो ठीक ठाक बच्चे हैं, चल फिर सकते हैं, हाथ पैर उनके ठीक ठाक हैं, उन्हें 6 से 14 साल के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी, अनिवार्य है। लेकिन जो विकलांग बच्चे हैं उन्हें 6 से 18 साल के बच्चों को दी जाएगी। important question है, पेपर में आता है। जो ठीक ठाक है, सामान्य है, 6 से 14, लेकिन जो विकलांग है, हैंडीकैप्ड है, उसे 6 से 18 साल के बच्चों को निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा दी जाएगी।
नेक्स्ट पॉइंट है, सभी बच्चों के घर के एक किलोमीटर के अंदर अंदर प्राथमिक स्कूल हो, मतलब एक से पाँच कक्षा का स्कूल हो। किसी बच्चे का घर है उससे एक किलोमीटर के अंदर अंदर एक प्राइमरी स्कूल होना चाहिए कक्षा एक से पाँच का, और तीन किलोमीटर के अंदर अंदर उच्च प्राथमिक स्कूल हो कक्षा छः से आठ तक का। ये चीज़ आप देख सकते हैं। अगर आप किसी छोटे गांव में जाएंगे वहाँ पर दस पंद्रह बीस बच्चे होते हैं पढ़ने के लिए, लेकिन वहाँ पर एक प्राइमरी स्कूल जरूर मिलेगा। क्यों मिलेगा? RTE ने कहा है एक किलोमीटर के अंदर अंदर सभी बच्चों के स्कूल होना चाहिए, इस वजह से वो स्कूल आपको मिलता है वहाँ देखने के लिए। एक किलोमीटर के अंदर अंदर प्राइमरी स्कूल होगा एक से पाँच, और तीन किलोमीटर के अंदर अंदर आपका अपर प्राइमरी स्कूल होगा छः से आठ। नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं। जहां तक संभव हो विशिष्ट बच्चों को भी सामान्य विद्यालयों में भेजने का प्रयास किया जाए, मतलब समावेशी शिक्षा। RTE 2009 कहता है समावेशी शिक्षा पर बल दो, जो विशेष तरह के बच्चे हैं उन्हें भी हम सामान्य स्कूल में भेजो। जो बच्चा ठीक है और जो बच्चा हाथ पैर उसके सही काम नहीं करते, जो बच्चा ज़्यादा इंटेलिजेंट है, जो बच्चे की बुद्धि बिल्कुल मंद है, सबको एक स्कूल में भेजो। RTE 2009 कहता है इंक्लूसिव एजुकेशन पर बल देता है। RTE 2009 इंपॉर्टेंट लाइन है यह। RTE 2009 किस चीज़ पर बल देता है? इंक्लूसिव एजुकेशन पर। नेक्स्ट पॉइंट है, कोई भी विद्यालय कभी भी किसी भी बच्चे का प्रवेश लेने से मना नहीं कर सकता, ये RTE 2009 ने बोला है। अब देखो ये लाइन कहाँ पर काम आई है, हमारे कोविड में काम आई है ये लाइन। जब कोरोना हुआ सभी पेरेंट्स ने क्या किया, प्राइमरी स्कूलों में एडमिशन कराना शुरू कर दिया जो सरकारी थे। जो प्राइवेट स्कूल थे वहाँ से अपने बच्चे का नाम कटाया, उसे अनलिस्टेड कराया, और जो गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल है उसमें उन्होंने अपने बच्चे का एडमिशन करा दिया क्योंकि फीस उनके पास नहीं थी। अब प्राइमरी स्कूलों के पास बच्चे ज़्यादा हो गए, लेकिन वे एडमिशन लेने से मना नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि RTE 2009 लगा हुआ है, तो कोई भी विद्यालय किसी भी बच्चे का प्रवेश लेने से मना नहीं कर सकता। प्राइमरी स्कूल वालों ने क्या किया, दो दो शिफ्ट चलानी शुरू कर दी, बच्चों को तीन तीन दिन बुलाना शुरू कर दिया। एक बच्चा तीन दिन जाएगा, तीन दिन की छुट्टी, लेकिन एडमिशन लेने के लिए मना नहीं कर सकते वे, ये फोर्स है उन्हें। नेक्स्ट पॉइंट है, किसी प्रवेश के समय बच्चे का या उसके मम्मी पापा का कोई इंटरव्यू नहीं लिया जाएगा। प्राइमरी स्कूल में सरकारी में आप जाएंगे तो कोई इंटरव्यू नहीं लिया जाता। वैसे ये चीज़ें प्राइवेट स्कूल पर भी लागू होती हैं, लेकिन प्राइवेट स्कूल फिर भी अपनी चलाते ही हैं, आप उन्हें कितने कानून दे दें, लेकिन सरकारी स्कूल पूरा मानेगा इसे। मम्मी पापा का बच्चे का कोई इंटरव्यू नहीं लेगा, बच्चा अगर एडमिशन के लिए आया तो चुपचाप उसका एडमिशन कराओ। नेक्स्ट पॉइंट है, प्राथमिक कक्षाओं में किसी को फेल नहीं किया जाएगा। वो आप देख सकते हैं, अगर प्राइमरी क्लास का कोई बच्चा सरकारी प्राइमरी स्कूल में पढ़ता है और वो खा, कॉपी खाली छोड़ के आता है तो टीचर खुद लिखेगा और उसे पास करेगा, हम फेल नहीं कर सकते। ये क्यों नियम लाया गया था? क्योंकि भारत की साक्षरता कम थी और अगर हम बच्चों को फेल करेंगे तो साक्षरता और कम हो जाएगी, तो फेल नहीं करते हम बच्चों को पास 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 करके बस उन्हें पढ़े लिखे मान लेंगे, चाहे कुछ आए या न आए उन पे।
नेक्स्ट पॉइंट है, अगर कोई बच्चा शुरू में प्रवेश नहीं लेता, अब ये क्या कहता है 2009, इसे देखो थोड़ा, 6 से 14 साल के बच्चों को फ्री शिक्षा दी जाएगी जो सामान्य है। 6 साल का बच्चा पहली कक्षा में आएगा, 7 साल का बच्चा सेकंड क्लास में आएगा, 8 क्लास का बच्चा थर्ड क्लास में आएगा और इसी तरह से आएगा। ये माना जाता है। और ये माना जाता है कि प्राइमरी क्लासेस हमारे फर्स्ट क्लास से शुरू होती हैं और छः साल के बच्चे को पहली क्लास में प्रवेश दिया जाएगा। RTE 2009 ये चीज़ें मानता है। लेकिन ये पॉइंट क्या कह रहा है हमारा, ये वाला ये वाला पॉइंट ये कह रहा है कोई बच्चा छः साल का पहली क्लास में एडमिशन नहीं लेता, सात साल का हो गया वो सेकंड क्लास में एडमिशन नहीं लेता, लेकिन जब वो आठ साल का हो गया तब विद्यालय में प्रवेश लेने के लिए आता है तो उसे पहली कक्षा में प्रवेश नहीं दिया जाएगा, तीसरी कक्षा में दिया जाएगा। बच्चे की जैसी उम्र है उम्र के हिसाब से उसे प्रवेश दिया जाएगा। छह साल का आया तो पहली में, आठ साल का आया तो तीसरी क्लास में, पहली दूसरी उसकी पास मान ली जाएंगी। इस तरह से एडमिशन दिया जाता है अब प्राइमरी स्कूल में। अगर कोई बच्चा शुरू में प्रवेश नहीं लेता तब उसकी आयु वर्ग की कक्षा में उसे प्रवेश दिया जाएगा। उसकी आयु के बच्चे जिस क्लास में होंगे उस बच्चे को उसी क्लास में प्रवेश दिया जाएगा। यह बातें कहता है हमारा RTE 2009, इंपॉर्टेंट चीजें हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, बच्चे को मानसिक या शारीरिक दंड नहीं दिया जा सकता। अब आप देख सकते हैं बच्चे को कोई नहीं पीटता, ना तो पीटते ना बच्चे को डांटते, पढ़ना है तो पढ़, नहीं पढ़ना तो मत पढ़। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, कोई भी शिक्षक निजी संस्थान नहीं चला सकते, ट्यूशन नहीं पढ़ा सकते। मतलब अगर कोई टीचर किसी स्कूल में पढ़ा रहा है, प्राइवेट में चाहे सरकारी में, वह ट्यूशन नहीं पढ़ा सकता, अपना एक निजी संस्थान नहीं चला सकता। आप ये सोच सकते हैं, जब आप सेकेंडरी क्लासेज में थे तो आपका टीचर आपसे कहता होगा कि हम ट्यूशन नहीं पढ़ा सकते। क्यों नहीं पढ़ा सकते? क्योंकि RTE लगा हुआ है, RTE 2009 लागू है, जो कि कहता है कि टीचर ट्यूशन नहीं पढ़ा सकते, अगर ट्यूशन पढ़ाना है तो स्कूल छोड़ दो। नेक्स्ट पॉइंट है, बिना मान्यता वाले विद्यालय। उस टाइम पर जब RTE 2009 लागू किया गया था तो कुछ देसी विद्यालय थे जिनके पास मान्यता नहीं थी। तो RTE 2009 ने क्या कहा था कि तीन साल के अंदर अंदर सभी विद्यालय मान्यता ले लें और पाँच साल के अंदर अंदर सभी टीचर बीएड या बीटीसी कुछ भी कोर्स कर ले ट्रेनिंग वाला। कोई भी टीचर जिसने ट्रेनिंग नहीं ली हुई है पढ़ाने की, नॉर्मल बीए करके या फिर बारहवीं क्लास करके पढ़ाने लगा, वो नहीं माना जाएगा। और पाँच साल के अंदर अंदर उसे कोई भी टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम में शामिल होना होगा और ट्रेनिंग लेनी होगी पढ़ाने की। अगर वह नहीं लेता तो उसे विद्यालय में पढ़ाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। और ये चीज़ आप अब भी देख सकते हैं, जो स्कूल वाले हैं बीएड बीटीसी को ज़्यादा वो मानते हैं कि बीएड बीटीसी किसने की हुई है, उसे ज़्यादा लेने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आरटी वाले आके बोलेंगे तुमने इसे क्यों रखा टीचर। पाँच साल के अंदर अंदर टीचर को ट्रेनिंग लेनी होगी, तीन साल के अंदर अंदर स्कूल को मान्यता लेनी होगी। अगर कोई मान्यता नहीं लेता वो बंद कर दिया जाएगा, कोई टीचर ट्रेनिंग नहीं लेता उसे निकाल दिया जाएगा।
हर प्राइवेट स्कूल में 25 प्रतिशत सीटें जो गरीबों के लिए होंगी, 25% सीटें जो हैं हर स्कूल में गरीब बच्चों के लिए होंगे, उन पर फीस नहीं ली जाएगी प्राइवेट स्कूल में। लेकिन ये 25 भी में अमीरों को ही देते हैं और पेपर में चढ़ा देंगे कि ये गरीब हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, स्कूल में पुस्तकालय व अखबार पढ़ने की सुविधा होगी, ये आप देख सकते हैं, हर कॉलेज में मिलेगा, हर स्कूल में मिलेगा। प्राइमरी स्कूल में भी आपको लाइब्रेरी मिलेगी। क्यों मिलेगी? RTE ने कहा हुआ है, RTE कहता है लाइब्रेरी हो हर स्कूल में तब होती है। Mid day meal, mid day meal की एक रसोई अलग से होगी, एक रसोई बनानी होती है मिड डे मील की, हर स्कूल में एक रसोई आपको मिल जाएगी। प्रधानाचार्य का एक कमरा अलग होगा, प्रिंसिपल का भी एक अलग से कमरा बनने लगा, RTE आ गया। वैसे ये चीज़ें पहले भी थी, लेकिन इन्होंने विशेषता कहा गया है कि प्रधानाचार्य का कमरा अलग बनाओ। नेक्स्ट पॉइंट है, लड़कों व लड़कियों का बाथरूम अलग अलग होगा। अब आप भारत की हालत सोच सकते हैं जब ऐसी चीज़ें लिखने के लिए कही गई हैं एक्ट में, ऐसी चीज़ जो कानून में है, संसद में पारित हो रही है, और एक अगर ऐसा स्टेटमेंट लिखा हुआ है तो आप सोच सकते हैं भारत की हालत कैसी है, एजुकेशन सिस्टम हमारा कैसा है। और क्या कहा है RT ने, क्या कहा है, जो अनुपात दिया है बच्चों का, कितने बच्चे हैं तो कितने टीचर स्कूल में होने चाहिए। निम्न प्राथमिक विद्यालयों में या फिर खाली प्राथमिक भी हम इन्हें बोल देते हैं, कक्षा एक से पाँच के अगर जो विद्यालय हैं, तीस बच्चों पर एक टीचर होगा, साठ बच्चे हो गए तो दो टीचर, और आपके पैंसठ या सत्तर बच्चे हो गए तो तीन टीचर। तीस बच्चों पर एक टीचर जरूरी चाहिए। और जो आपके छः से आठ हैं वहाँ पर पैंतीस बच्चों पर एक टीचर चाहिए, यह अनुपात दिया हुआ है। और अगर नहीं भी आपके पास टीचर, बच्चे ज़्यादा हो गए या कुछ और हो गया, मैक्सिमम चालीस बच्चों पर एक टीचर तो होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं चलेगा। अगर इकतालीस बच्चे हैं तो दो टीचर होने ही चाहिए विद्यालय में, मैक्सिमम इतना दिया है। प्राइमरी में इतना है, अपर प्राइमरी में इतना है और मैक्सिमम इतना है। क्या है ये? छात्र शिक्षक अनुपात है, कितने छात्रों पर कितने शिक्षक होने चाहिए। अब हमने क्या पढ़ लिया, एनसीएफ पढ़ लिया जो हमें बताता है हमारा सिलेबस क्या रहेगा। फिर हमने पढ़ा RTE. RTE क्या था, जो बताता था कि बच्चों को फ्री शिक्षा दी जाएगी, विद्यालयों में किस तरह से दी जाएगी और क्या-क्या नियम कानून विद्यालयों को मानने हैं। अब बात कर लेते हैं हम नई शिक्षा नीति की। ये नई शिक्षा नीति आई है भारत की, New Education Policy जो 2020 में आई है। NEP से बोल देते हैं हम, NEP national education policy या फिर नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन। अब ये जो नई शिक्षा नीति है यह भी भारतीय विद्यालयों को, भारतीय शिक्षा व्यवस्था को काफ़ी हद तक प्रभावित करती है। अब इसका ये नहीं पता है कितनी लागू होगी, पूरी लागू होगी, क्या लागू होगा, क्योंकि ये थोड़े कंफ्यूजन में ही चल रही है। इसके जो नियम कानून बताए गए थे कुछ तो अभी बदलने शुरू भी हो गए हैं। अगर नई शिक्षा नीति 2020 की मैं आपको एक बात बताऊं, इसमें एक चीज़ बताई गई थी, हमारा क्या होगा, बी ए बी एड होगा, बी ए बी एड होगा, बी ए डी एल एड होगा।
जो भी होता है, बी ए बी एड होगा, बी ए डी एल एड होगा और हमारा बी एस सी बी एड होगा। ये चीज़ें नई शिक्षा नीति में बताई गई थी और ये कोर्स चलने भी लगे थे, B A B Ed, B A D L Ed, B S C B Ed, B S C D L Ed, लेकिन ये बंद कर दिए गए हैं अभी, ये कोर्स बंद हो गए हैं। अब सोच सकते हो नई शिक्षा नीति अभी पूरी तरह से लागू भी नहीं हुई है और जो इसकी चीज़ें थी वो बंद करनी, संशोधन शुरू हो गया इसमें। अब हमने क्या नई चीज़ लेकर आए हैं एजुकेशन के लिए, आई टैप लेकर आए हैं, I T E P, integrated teaching educational programme, ये बोलते हैं इसे, आई टी ई पी बोल देते हैं, आई टैप बोल देते हैं। वो आपका बी ए बी एस सी वो बंद हो गया है, B A B Ed B S C B Ed, अब आई टैप आया है। इसमें क्या है, आई टैप में आपके कई चीज़ें बचाई हैं इसने, ग्रेजुएशन इसमें है, आपकी बी एड इसमें है और डी एल एड इसमें है। सात साल का इन्होंने चार साल का एक कोर्स कर दिया है। ये बारहवीं क्लास के बाद, ट्वेल्थ क्लास के बाद कोई भी आप आई टैप कर लीजिए, आई टी ई पी कर लीजिए, आप टीचर बन जाएंगे कहीं पर भी। कोई क्राइटेरिया सारा खत्म। बी ए ये डी एल एड वाले ये बनेंगे, बी ए वाले जो बी एड वाले हैं ये फॉर्म भरेंगे, डी एल एड वाले ये फॉर्म भरेंगे, सब खत्म। आई टैप कर लो आप, कहीं भी टीचर बनो। ये नई चीज़ आई है। तो जो नई शिक्षा नीति 2020 है, ये थोड़ा उसमें भी है कंफ्यूजन वगैरह में, क्या चीज़ इसकी लागू होगी क्या नहीं लागू होगी। काफ़ी अच्छी है लेकिन फिर भी काफ़ी कंफ्यूजन में इसकी कई चीज़ें हैं। अब इसके बारे में पढ़ते हैं, नई शिक्षा नीति ने हमें क्या क्या बताया है। सबसे पहली बात ये हो जाती है, जो नई शिक्षा नीति को है, इसरो के पूर्व प्रमुख, मतलब इसरो के जो पहले प्रमुख थे डॉक्टर कृष्णा स्वामी कस्तूरी रंगन, इन्होंने बनाया है। इनके अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई गई थी, उस कमेटी ने ये नई शिक्षा नीति बनाई है और इसके लिए बहुत मेहनत की गई है। ये समझ लीजिए, भारत के छोटे-छोटे से क्षेत्र से चीज़ें ली गई हैं कि आप अपने क्षेत्र के शिक्षा में क्या परिवर्तन चाहते हैं। बहुत सारे शिक्षकों से बात की गई है, बहुत सारे विद्यालयों के प्रिंसिपल से बात की गई है, तब जाकर ये बनाई गई है। हेड कौन थे जिन्होंने यह बनाई है? कस्तूरी रंगन साहब थे। नेक्स्ट पॉइंट है, अब जो भारत की है तीसरी शिक्षा नीति है। पहली शिक्षा नीति अड़सठ में आई थी, दूसरी शिक्षा नीति छियासी में आई थी, और छियासी में जो शिक्षा नीति आई थी उसे 92 में संशोधित किया गया था, और उसके बाद अब 2020 में ये तीसरी शिक्षा नीति आई है। पहली शिक्षा नीति अड़सठ में आई थी, दूसरी शिक्षा नीति छियासी में आई थी, तीसरी शिक्षा नीति 2020 में आई है। लेकिन जो हमारी छियासी शिक्षा नीति थी उसे बानवे में एक बार संशोधित भी किया गया था। ctet नहीं पूछेगा, बस आपको पता होना चाहिए कि ये स्वतंत्रता के बाद हमारी तीसरी शिक्षा नीति है। इसे, इसने क्या किया शिक्षा नीति ने, एक एमएचआरडी नाम की एक संस्था थी जो एक तरह से शिक्षा मंत्रालय ही था, शिक्षा को देखता था MHRD, ministry of human resource and development, मानव संसाधन विकास मंत्रालय, इसका नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया। पहले इसका नाम शिक्षा मंत्रालय ही था, फिर इसका नाम एमएचआरडी किया गया था, अब दोबारा से एमएचआरडी से शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया।
नेक्स्ट पॉइंट है नई शिक्षा नीति जो 2020 आई है वह बाल केंद्रित है, मतलब बच्चों को खुद कुछ करके सीखने पर अवसर देती है। बच्चे सक्रिय रहें, बच्चे खुद कुछ करके सीखें, बच्चों के अनुसार हम अपना सिलेबस, अपना पाठ, अपने पढ़ाने का तरीका निर्धारित करें। रचनावाद संरचनावाद से प्रेरित है, ये बात भी यही कहता है कि बच्चों को खुद कुछ करके हम पढ़ाएं। शिक्षक क्या है, एक ऑब्जर्वर है, बच्चों का निरीक्षण करेगा, फैलिसिटेटर है टीचर, एक निरीक्षक, बच्चों के लिए सुविधादाता, बच्चों को पढ़ाएगा नहीं टीचर, बच्चों के पढ़ने की प्रक्रिया में सहायता करेगा। ये चीजें नई शिक्षा नीति में लिखी हुई हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, इसमें करके सीखने पर बल दिया गया है, लर्निंग बाय डूइंग पर बल दिया गया है। ये तीनों चीजें आपकी एक ही हो जाती है, पेपर में मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, कई बार आपके उसमें पेपर में आएगा। नेक्स्ट पॉइंट है 360 डिग्री डेवलपमेंट, चहुमुखी विकास, ऑलराउंड डेवलपमेंट पर बल दिया जाएगा। बच्चों के सिर्फ बुद्धि बुद्धि को नहीं बढ़ाना, हमें बच्चे के पूरे विकास पर बल देना है हमें। नेक्स्ट पॉइंट है, इसमें प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा कोई भाषा के माध्यम के रूप में स्वीकारा गया है। एनसीएफ में भी क्या कहा गया था, प्राइमरी एजुकेशन, जो प्राइमरी हमारी एजुकेशन है उसमें बच्चे की जो मदर टंग है, नेटिव लैंग्वेज है, उसी में उसको पढ़ाया जाए। और नई शिक्षा नीति ने भी यही बात कही है कि जो बच्चे की मातृभाषा है उसी में पढ़ाया जाए। जो बच्चा मातृभाषा में पढ़ाई करता है उसका विकास अच्छा होता है और वो इंटेलिजेंट होता है। हमारी मातृभाषा हिंदी है, अगर हम बचपन से इंग्लिश में पढ़ाई करें तो इंग्लिश आ जाएगी, लेकिन हम इंटेलिजेंट कम होंगे जितना एक हिंदी में पढ़ने वाला बच्चा इंटेलिजेंट होगा। मातृभाषा में जो पढ़ाई करता है वो इंटेलिजेंट होता है। अब नई शिक्षा नीति ने क्या किया, हमारे एजुकेशन सिस्टम की जो ढांचा था, स्ट्रक्चर थी, संरचना थी, उसे बदल दिया। पहले क्या होता था, दस प्लस दो था। अगर मैं इसको आपको पूरा बताऊं, दस प्लस दो प्लस तीन प्लस दो, पहले यह था हमारा ढांचा पूरा, जो पूरा ढांचा था। पहले बच्चा दसवीं क्लास पास करेगा, क्योंकि दसवीं क्लास से पहले हम किसी को जानते ही नहीं थे। दसवीं क्लास के एक सर्टिफिकेट देते थे मेन कि बच्चा दसवीं करेगा, उसके बाद बारहवीं करेगा, उसके बाद बी ए बी एस सी करेगा, उसके बाद एम ए करेगा। तो ये ढांचा था पहले, अब भी यही है क्योंकि नई शिक्षा नीति पूरी तरह से लागू नहीं हुई है। लेकिन अब क्या किया इन्होंने, जो दस प्लस दो का ये ढांचा था इसको बदल के पाँच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार कर दिया। पहले बच्चा दसवीं करेगा फिर बारहवीं करेगा, ये चीजें कही जाती थी। और इतना अगर वो कर लेगा हम कह देंगे उसकी स्कूलिंग पूरी हो गई। लेकिन अब बच्चे की स्कूलिंग को इन भागों में बांट दिया। पहले बच्चा पांच क्लास पास करेगा, फिर तीन करेगा, फिर तीन करेगा, फिर चार करेगा। ये ढांचा बनाया है। अब ये कैसे है उसके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं। ये हमारा ढांचा है। ये कौन कौन सी कक्षाएं आएंगी इस ढांचे में, ये इस ढांचे का स्ट्रक्चर का नाम है, और कितनी साल की उम्र का बच्चा किस स्ट्रक्चर में या किस पार्ट में रहेगा, ये चीजें यहाँ पर लिखी हुई है, मैंने पेपर में आता है।
सबसे पहला आता है पाँच पाँच पॉइंट जो हमने हमारे जो स्ट्रक्चर है पाँच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार, उसमें जो पाँच साल होते हैं ये ये साल हैं। पाँच साल में बच्चा प्री प्राइमरी पढ़ेगा और पहली और दूसरी क्लास पढ़ेगा। प्री प्राइमरी क्या क्या आएगा आपका? नर्सरी, एलकेजी, यूकेजी, तीन कक्षाएं तो आपकी ये हो गई, पहली कक्षा और दूसरी कक्षा, ये पांच कक्षाएं पढ़ेगा बच्चा, इस पांच में ये आता है। और इसका नाम क्या होगा? Foundation stage. और बच्चे की तीन क्लास जो बच्चा आया जब तीन साल का हो जाएगा तब उसका एडमिशन ले लेंगे और आठ साल तक का वह फाउंडेशन स्टेज में रहेगा इस पांच वाले नंबर में। अब देखो, जब हमने I T R T E पढ़ा उसमें छः साल के बच्चे का एडमिशन हो रहा था पहली क्लास में, लेकिन हमने यहाँ पर क्या कहा नई शिक्षा नीति में, तीन साल के बच्चे का ही हम एडमिशन लेंगे, लेकिन प्री प्राइमरी एजुकेशन में ले लेंगे, जहाँ पर हम बच्चों को खेल खेल कर सीखने की प्रयास करेंगे, बच्चे खेलते रहें और सीख लें। पहले जो पाँच साल होंगे हमारी पढ़ाई के, वे प्री प्राइमरी एजुकेशन और कक्षा एक व कक्षा दो के होंगे। फाउंडेशन स्टेज कहेंगे हम उन्हें। बच्चा तीन साल से आठ साल का बच्चा इस स्टेज पर रहेगा। जो अगले तीन साल आएंगे उसमें बच्चा तीसरी क्लास, चौथी क्लास और पांचवी क्लास में रहेगा, उसे प्रीपरेटरी स्टेज कहेंगे हम। और आठ से ग्यारह साल का बच्चा वहां पर रहता है। आठ से ग्यारह साल का जो बच्चा है वह प्रीपरेटरी स्टेज में रहेगा, तीन चार पाँच क्लास में रहेगा। ये नाम आपको पेपर में हिंदी में कुछ भी दे देंगे, मैं फाउंडेशन को आधारभूत लिख देंगे, बेसिक लिख देंगे, इंग्लिश में देख लेना एक बार, क्योंकि हिंदी में अलग अलग लिख देते हैं, इंग्लिश में सेम ही रहेंगे। अगले तीन साल बच्चा कक्षा छः सात व आठ में रहेगा, इसे मिडिल स्टेज कहेंगे। और ये ग्यारह साल से चौदह साल का बच्चा इस स्टेज में रहेगा। अगले चार साल बच्चा नौ दस ग्यारह बारह में रहेगा, इसे हम सेकेंडरी स्टेज कहेंगे। चौदह से अट्ठारह साल का बच्चा इस स्टेज में रहेगा। अब देख सकते हैं तीन साल के बच्चे का हमने एडमिशन लिया, अट्ठारह साल के बच्चे को हमने स्कूलिंग पास करा दी। अब स्कूलिंग पास कर लिया उसने, अब वह अपना आधार वो बना सकता है, डीएल वगैरह कुछ भी काम कर सकता है, वह वयस्क हो गया। बेसिक जो उसका डेवलपमेंट था वो हमने कर लिया। ये है, इससे क्या फायदा होगा? अब ये जो पाँच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार ये क्यों बांटा है? इससे ये फायदा होगा, हम कह देंगे कि हमारा फाउंडेशन स्टेज के लिए हमने एक नई नीति लगाई है कि फाउंडेशन स्टेज में बच्चों को किताबें नहीं पढ़ाई जाएंगी। उसका मतलब ये हुआ जो बच्चे की प्री प्राइमरी शिक्षा और कक्षा एक कक्षा दो में कोई किताब नहीं पढ़ाई जाएगी, इस तरह से होगा। मिडिल स्टेज में हम बच्चों पर को ज़्यादा प्रैक्टिकल कराएंगे, सरकार ने स्टेटमेंट दे दिया, तब स्कूलों को पता चल जाएगा कक्षा छः व सात में बच्चों को अब ज़्यादा प्रैक्टिकल कराने हैं। तो इस तरह से भागों में बांटा, इस तरह से आसान हो जाएगा अब शिक्षा नीति कोई भी लागू करना। ये था आज का हमारा टॉपिक एनसीएफ RTE शिक्षा नीति, तीनों हमने कवर कर लिया। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, काफ़ी आपके पेपर में आता है। अब बात करते हैं इन टॉपिक से आपके ctet के एग्जाम में कौन कौन से क्वेश्चन आते हैं, उन्हें देखते हैं थोड़ा सा।
आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, ncf 2005 के अनुसार शिक्षक की क्या भूमिका है? ncf 2005 में शिक्षक क्या था? फैसिलिटेटर था, सहायता कर रहा था बच्चों के सीखने में, न कि उन्हें कुछ सिखा रहा था। सत्तावादी नहीं है। सत्तावादी का मतलब है टीचर की सत्ता है, उसकी मर्जी वो जो कराए, जिस तरह बच्चों को पेल दे, जिस तरह बच्चों के डंडा पेल दे। अधिनायक ही है, यह भी वही हो जाता, टीचर अधिनायक है, गलत है। अनुमति परक मतलब बच्चों को टीचर से अनुमति लेनी पड़ेगी हर काम में, ऐसा नहीं होता, बच्चे अपनी मर्जी से कुछ भी कर सकते हैं। सुविधादाता, आंसर इसका डी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क ncf 2005 ने अपनी समझ कहाँ से प्राप्त की है? मानवतावाद नहीं, व्यवहारवाद नहीं, रचनावाद। मैंने आपसे कहा था अगर रचनावाद आ जाए तो उत्तर रचनावाद ही होगा, अगर रचनावाद नहीं होता तो हम संज्ञानवाद उत्तर लगाते, लेकिन रचनावाद है तो रचनावाद लगाएंगे हम। यह बात आप हमेशा याद रखना, रचनावाद है तो रचनावाद लगेगा, अगर रचनावाद नहीं है तब कुछ और लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब तक का अंतरिम सी एनसीएफ कौन सा है? लेटेस्ट जो हमारा एनसीएफ है वो कौन सा है? 2005 है, ये वाला ncf 2005, आंसर सी हो जाता है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ncf 2005 किस पर बल देता है? ज्ञान को कक्षा से बाहरी जीवन पर जोड़ा जाए, सही बात है। कक्षा को गतिविधि से जोड़ा जाए, सही बात है। करके सीखने पर बल दिया जाए, सही बात है। आंसर हमारा डी हो जाता है, ncf 2005 इन सभी चीजों पर बल देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित संरचनाओं में से शिक्षा का अधिकार अधिनियम जो हमारा R.T.E. एक्ट है जीरो नौ, RTE 2009 किसकी वकालत करता है? एकीकृत शिक्षा, समावेशी शिक्षा की करता है। ncf, RTE, रचनावाद, जो हमारा बाल केंद्रित शिक्षा है, प्रगतिशील शिक्षा है, ये सब हमारी समावेशी शिक्षा की वकालत करते हैं कि सब बच्चों को एक साथ पढ़ाओ, इंटेलिजेंट, ठप, मूर्ख, हाथ पैर टूटा हुआ, ठीक ठाक चलता हुआ, सबको एक कक्षा में पढ़ाओ जिससे सब लोग एक दूसरे के साथ रहें, उनमें सामाजिकता आए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, शिक्षा का अधिकार अधिनियम RTE 2009 क्रियान्वयन के बाद कक्षा, अच्छा RTE लगने के बाद हमारी कक्षा कैसी हो गई है? फर्स्ट पॉइंट है हमारा अप्रभावित है, नहीं अप्रभावित तो नहीं है, क्योंकि RTE के द्वारा मैंने आपको बताया कई चीजें हमारी कक्षा में चेंज हुई है हमारे स्कूल में। जेंडर के अनुसार अधिक समझाती है, नहीं, आयु के अनुसार अधिक समझाती है, इसका आंसर सी हो जाता है। मतलब एक आयु के बच्चे एक कक्षा में देखने को मिलेंगे, ऐसा ही हम करते हैं। 8 साल का अगर बच्चा आता है तो पहली क्लास में एडमिशन ना देकर उसे सीधा तीसरे में देंगे। एक आयु वाले बच्चों को हम एक साथ रखते हैं, RTE कहता है, ये बात हमें कौन कहता है? RTE 2009। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम RTE 2009 के तहत विशेष आवश्यकता वाले बच्चे जो हैंडीकैप्ड हैं, विकलांग बच्चे हैं, उनको कैसे पढ़ाना चाहिए?
अब इनमें से हमें चूज करना है सही ऑप्शन। पहला पॉइंट है, घर पर माता पिता और अन्य देखभाल वालों के साथ पढ़ाना चाहिए, नहीं ये तो गलत है। हमें विद्यालय में पढ़ाना चाहिए, उन्हें भी सामान्य बच्चों के साथ पढ़ाना चाहिए, समावेशी शिक्षा में पढ़ाना चाहिए। आरटी ये बात कहता है, खासतौर पर उन्हीं के साथ जो नहीं, इसका मतलब है विशेष विद्यालयों में, विशेष विद्यालयों में नहीं पढ़ाना, हमें समावेशी विद्यालयों में पढ़ाना है। ये आ गया समावेशी शिक्षा, आंसर हमारा सी हो जाता है। समावेशी शिक्षा व्यवस्था में इस प्रावधान के साथ कि उनकी व्यक्तिगत आवश्यकताओं की पूर्ति की जा सके। जो हैंडीकैप्ड हैं, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं, वे समावेशी कक्षा में ही पढ़ाए जाने चाहिए, समावेशी विद्यालय में ही। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार मतलब RTE जो 2009 है, वो हैंडीकैप्ड बच्चों की शिक्षा के बारे में क्या कहता है? हैंडीकैप्ड बच्चों की शिक्षा कैसी होनी चाहिए? तीन वर्ष से अट्ठारह वर्षों के लिए नहीं, जो हैंडीकैप्ड बच्चों की शिक्षा है वह छः से अट्ठारह होनी चाहिए, जो सामान्य बच्चे हैं वे छः से चौदह होने चाहिए। हैंडीकैप्ड है तो छः से अट्ठारह कौन सा है? डी है। आंसर हमारा डी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर नई शिक्षा नीति 2020 आ गया, ये किस चीज पर बल देती है? परीक्षाओं की बारंबारता पर नहीं, परीक्षाओं पर कोई बल नहीं देता, करके सीखने पर बल देते हैं। तथ्यों को सीखने पर भी नहीं बल देते, बल्कि बच्चे तथ्यों को रटे उन्हें सीखे, करके सीखने पर बल देते हैं। आंसर इसका सी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो नई शिक्षा नीति 2022 है, इसके अनुसार हमारी शिक्षा का क्या उद्देश्य है? बालक के छात्रों के कौशलों का विकास करना सही है, छात्रों का चहुमुखी विकास करना ये भी सही है, सृजनात्मकता का विकास करना ये भी सही है। इसका आंसर डी हो जाता है। उपयुक्त सभी। सृजनात्मकता मतलब का मतलब होता है हमारी बौद्धिक विकास करना, क्योंकि बुद्धि से तो सृजनात्मकता आती है, तो बौद्धिक विकास करना हमारे ऑलराउंड डेवलपमेंट चहुमुखी विकास में आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कोई नहीं है, ये आज का हमारा टॉपिक था, तीनों टॉपिक हमने कवर कर लिए हैं। आई होप वीडियो आपको अच्छी तरह से समझ आई होगी। वीडियो आपको पसंद आई हो आप इसे लाइक कर सकते हैं, अपने ctet स्टूडेंट वगैरह के ctet दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं ग्रुप वगैरह में। ctet की सभी सब्जेक्ट की ऐसे ही रेगुलर क्लासेस लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.